Hello Friends, Welcome हमारे इश टेक्निकल नादा आप यूरूप शानल में और मैं हूँ अपका दोस्त मेतावालन दोस्तों आज मेरे पास है दो बॉक्स जिसे मैं अन्बॉक्सिंग करने वाला हूँ खर एक का तो समझ आता है किसे अन्बॉक्सिंग कैसे करनी है लेकिन दूसरे का क्या करें? दूसरे का समझे नहीं आ रहा है किसे अन्बॉक्सिंग करें तो कैसे करें? जी हाँ दोस्तों आपने बिल्कुल सही सुना क्यूंकि दूसरा वाला जो प्रॉड़क्ट है वो ट्राइपोर्ड का है और उसकी हादत इतनी बोरी है कि अन्बॉक्सिंग करने की शुरॉद कहा से करें? ये बिल्कुल भी पल्ले नहीं पढ़ रहा है अब आप सोचेंगे कि आखिर अमजोन वालों ने ऐसा क्या कर दिया है? जिसके वज़े से आप ऐसा बोल्ड हैं जिसकी वज़े से मजबूरन हमें ये वीडियो वालानी पढ़ रही है तो खैर हम सबसे पहले छोटे वाले बॉक्स को अन्बॉक्स करेंगे उसके बाद फिर बड़े वाले बॉक्स को करेंगे तो चलिए शुरू करते हैं दूस्तो इस बॉक्स में है स्प्रिंग क्लैंप जो की वीडियोग्राफी या फोटोग्राफी के लिए यूज़ किया जाता है जो भी बैकड्रॉप में ग्रीन स्कीन हो या ब्लैक स्कीन उसको पगड़ के रखने के लिए इसका इस्तमाल होता है तो चलिए अब हम इसे अन्बॉक्सिंग करते हैं दूस्तो ये निकल के आ गया स्प्रिंग क्लैंप अब हम इसे काउंट करते हैं देखते हैं कि बार अपिस है या नहीं एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आथ, नो, दस, एक ज्यारा सिर्फ एक ज्यारा पिसेज में रहे हैं जबकि मैंने बार अपिसेज का ओर्डर क्या था और बार अपिसेज का ही एक बॉक्स आता है खेर हम इसे वापस बॉक्स में डाल देते हैं दोस्तों यह जो स्प्रिंग क्लैम है, यह 12 फिसेज काता है जो कि मुझे 11 फिसेज ही मिले हैं यानि एक पिस कम मिला है अगर हम इसकी प्राइस की बाप करें तो इसका प्राइस 799 रुपिस परता है अगर हम इसे कल्कुलेट करते हैं तो 799 डिवाइड बाइ 12 तो एक पिस का 66.58 रुपिस परता है लेकिन अब सवाद यह उठा है कि यह जो मिस्टेक हुई है यह घलती से मिस्टेक हुई है या फिर इसे जान पुछ कर किया गया है तो मैं आपको बना दूँ कि मुझे रगता है कि इसे जान पुछ कर ऐसा किया गया है क्योंकि हर इक प्रोड़क्ट की पैकेजिंग हो दे डाइम उसकी रीचेकिंग होती है यह सिर्फ 12 बिजनस की बात है 1200 बिजनस की बात नहीं है जो मिस्टेक हो जाएगी तो रीचेकिंग में तो पकरा जाता है तो रीचेकिंग में फिर से मिस्टेक कैसे हो सकती है तो इस बात से साफ साफ जाहिर होता है कि यह जो एक प्रोड़क्ट का घपला हुआ है यह एक्चर में घलती नहीं है इसे जान पुछ कर किया गया है अब आप सूचेंगे कि एक पिसका क्या करेंगे पोलो एक पिसका चुरी करके क्या होगा तो मैं आपको बता दू कि यह बहुत बड़ा विजनस हो सकता है बेभी पॉसिबल आपको एक दिख रहा है लेकिन उन्हें हजार दिख रहे है तो ऐसे करकर कि वो लोग ना जाने कितने कमारे यह कोई भी नहीं चानता है यह मेरा अनुमान था, मेरा एक कैलकुलेशन था अगर हम आनलाइन सेलिंग की बात करें तो इंटरनेट पे हजारों नहीं बलके लागों करोरों की सेलिंग होती है आप इसी से अंदाजा लगा सकते हैं कि दो हजार उनीस में सिर्फ एक मिनिट में चार हजार आइटम सेल किये जाते थे एमाजोन से, यूएस कंट्री में तो आप एक घंटे, एक दिन, या फिर एक महीने, या फिर साल बर का अनुमान लगा सकते हैं कि इतना जादा सेली होती है, और मैंने, खेर हम दूसरे बॉक्स के तरफ बढ़ते हैं, जो कि यह है यह है ट्राइपोर्ड इसकी हालत देखके आपको क्या लगता है इसके अंदर जो समान होगा, जो ट्राइपोर्ड है, वो सही होगा मुझी ने लगता वैसे, डैमज देखके किसना डैमेज है, देख रहा हूँ, यह पूरी तरद से डैमेज है ऐसे पैकिंग होती है Amazon की, देख लीजे, ऐसे पैकिंग होती है कमाल का या, जिन्दगी में पहली पार ऐसी आन्बोक्सिंग कर रहा हूँ है जिसमें, फिनिशिंग देखे, कितनी अच्छी फिनिशिंग है, यह पैकिंग है, कमाल का पैकिंग है चलिए देखे, उन्बोक्स करके इसके अंदर क्या है लोग, पहली इसी खूला हुआ है बॉक्स के अंदर एक और बॉक्स इसमें खाली, कुछ नहीं है इसमें इसमें इसमें, इसमें इसमें क्या है यह है ट्रैपोर्ट यह क्या हो, टूटा हुआ दे दिया कमाल एक दमसे टूटा हुआ दे दिया इसका एक लेक टूटा हुआ देखिया दोस्तों यह समय जब डेलेवर हुआ था तो उस टाइक मैं घर पे नहीं था मैं कहीं बाहर किया हुआ था खर अगर आपके साथ ऐसा होगा तो आप क्या करेंगे तो आपको बता दो कि सबसे पहले क्या करना है कि जब भी ऐसी कंडिशन कोई भी प्रोड़क्ट आता है तो उसे घर से ही वापस करते हैं और बेस्ट सेलर से पर्चेस करें चाहिए समान पर्चेस करें खैर अगर किसी भी वाज़ा से टूटा हुआ समान आपके घर पर डिलेवर हो जाता है तब आप क्या करेंगे तो सबसे पहले क्या है कि आप गूगल को उपन करें गूगल के सर्च बार में टाइप करें अमाज़ोन तॉल फ्री नमता है अगर आप आप लिंक पर क्लिक करेंगे तो एक विपसाइट ओपन होके आएगे उसमें आफशन आएगा फोटो एटैश करने का फोटो अपलोड करने का तो आप फोडो खिश ले जो भी समान डैमेज हो चुका है उससे अच्छे से फोडो खिश लेती जाए पाच उसके बाद फिर फिर व करेंगा उसके आफिस में पहुंचेगा उसके बाद फिर आपको कोई दूसरा डिलवर होगा और फंड का मतलब होता है कि आपको आपकर जो समान है वो ले लेगा और आपके पैसे आपके बैंक अकांड में ट्रंसफर कर दे जाएगा या फिर एमजोन पे देंगा दोस्तों आपके साथ फ्रॉड हो रहा है कल हजारों लोगों के सांथ होगा और इस दिश का नजायस फाइदा आमाजोन में टुच्चे लोग जो काम कर रहे हैं वो लोग इस दिश का फाइदा उठा रहे हैं जो कि ऐसा नहीं करना चाहिए इसलिए मैंने आमाजोन पे कॉल करके लाइक कीजे अगर आप ऐसे ही इंफर्मेशन और चाहते हैं तो जल्दी से हमारे इस टेकनिकर मैंने वीरूप चैनल को सब्सक्राइब करके बैल आइकोन को प्रेज जरूर करें ताकि आगे भी ऐसे ही इंफर्मेशन अब तक पहुंच सके और आप मुझे कॉमेंट चैनल कर व्कारओं